हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope you all are doing good. It's me Neha Ganvir और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही अमेजिंग सेवन Breakfast Recipes जो आपको हेल्प करेगी आपके weight loss जर्नी में। सबसे खास बात इन रेसिपीज़ की ये है कि ये बहुत ही ईजी है एंड बहुत जल्दी बन जाते हैं। डेली हमें ये टेंशन होता है कि आज खाने में क्या बनाएं, ब्रेकफास्ट में क्या बनाएं, ये क्या बनाएं के चक्कर में हमारा ब्रेकफास्ट रह जाता है। सो फ्रेंड्स, मैं आपकी ये टेंशन दूर करने वाली हूँ। मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ सेवन डेज़ के लिए सेवन डिफरेंट Breakfast Recipes. आप इसे ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही हेल्दी है एंड बहुत जल्दी बन जाता है। ब्रेकफास्ट पूरे दिन का सबसे इम्पॉर्टेंट मील होता है, आप इसे बिल्कुल भी स्किप ना करें। अपने दिन की शुरुआत एक हेल्दी नाश्ते के साथ करना बहुत ज़रूरी होता है। करना डेली टाइम से आपके मेटाबॉलिज्म को एकदम से बूस्ट कर देता है, जिससे आप पूरा दिन एनर्जेटिक फील करते हैं, आपका काम में फोकस बढ़ता है। आप नोटिस करेंगे अगर आपने एक भी दिन ब्रेकफास्ट मिस किया, आपका वो दिन बहुत ही ख़राब जाता है, आप खुद में आप में चिड़चिड़ाहट आ जाती है। डेली टाइम से ब्रेकफास्ट करने से आप एनर्जेटिक तो रहते ही हैं, साथ ही आप ओवर ईटिंग नहीं करते, जिससे आपको आपके weight loss जर्नी में हेल्प मिलता है। मैं आज आप लोगों को जो सेवन रेसिपीज़ बताने वाली हूँ, ये एक दूसरे से बिल्कुल अलग है। तो चलिए फिर मेरी पहली रेसिपी की तरफ।
सो, हमारी पहली रेसिपी है paneer sandwich, जो कि है हाई इन प्रोटीन। इसे बनाने के लिए मैंने एक बॉल में डाला है थोड़े प्याज, कैप्सिकम, बारीक कटी हुई हरी मिर्च एंड फ्रेश हरा धनिया। फिर इसमें मैंने 100 ग्राम पनीर ग्रेट करके डाला है। अब ड्राई मसालों में मैंने थोड़े ओरिगेनो, थोड़ा चाट मसाला, थोड़ा काली मिर्च क्रश करके डाला है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर ले। हमारा फीलिंग बनकर तैयार है। अब मैंने दो ब्राउन ब्रेड लिए हैं। अब इस फीलिंग को हम ब्रेड पर अच्छे से स्प्रेड करेंगे। फिर हमें इसे तवे पर थोड़ा घी ऐड करके अच्छे से रोस्ट कर लेना है बोथ साइड्स। सो यस, हमारा paneer sandwich बनकर तैयार है। है ना बहुत आसान? ये सैंडविच बहुत ज़्यादा फीलिंग है, आपको लंच टाइम तक डेफिनेटली भूख नहीं लगेगी। अब हम बनाएंगे बनाना oats पैनकेक। इसे बनाने के लिए हमें पहले oats को ड्राई रोस्ट करना है। फिर इसे एक जार में डालें। अब इसमें दो स्पून दही ऐड करें। फिर मैंने तीन से चार ड्रॉप वेनिला एसेंस के डाले हैं अच्छे फ्लेवर के लिए। फिर मैंने इसमें दो बनाना ऐड किया है एंड दो डेट्स एंड लास्ट में एक एग। अगर आप एग नहीं खाते तो आप इसे कम्प्लीटली स्किप कर सकते हैं। फिर इन सबको अच्छे से ग्राइंड कर ले। पैनकेक का बैटर थोड़ा थिक हो तो ही अच्छे से पैनकेक बनते हैं।
अब मैंने एक पैन को गैस पर रख दिया है। अब इस बैटर को अच्छे से स्प्रेड कर ले, बहुत ज़्यादा पतला ना करे। अब इसे फ्लिप कर ले, दोनों साइड को अच्छे से कुक कर ले। अब अब इसे हम करेंगे सर्व। मैंने थोड़े स्ट्रॉबेरीज एंड हनी से इसे गार्निश किया है। आप अपने मनपसंद के फ्रूट्स या ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। सो, हमारा यमी पैनकेक बनकर तैयार है। Oats healthy gluten free fibre rich grains होते हैं जो आपको weight loss में हेल्प करते हैं। अब हम बनाएंगे बेसन का चीला। बेसन प्रोटीन रिच, fibre rich होता है as compare to other flour. इसमें गुड फैट पाया जाता है, साथ ही आपके sugar level and cholesterol level को भी कंट्रोल करता है।
इसे बनाने के लिए मैंने एक बॉल में एक कप बेसन लिया है। फिर इसमें मैंने थोड़ा नमक ऐड किया है, हल्दी ऐड किया है एंड थोड़ा सा हींग
एंड अजवाइन एंड पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर ले।
अब इसमें थोड़े कैप्सिकम, प्याज, हरी मिर्च एंड थोड़ा धनिया डालकर आप इसे अच्छे से मिक्स कर ले।
एंड लास्टली नींबू का रस ऐड करें।
हमारा बैटर बनके तैयार है। अब इसे हम एक तवे पर स्प्रेड कर लेंगे और अच्छे से दोनों साइड कुक कर लेंगे। तो हमारा बेसन का चीला बनकर रेडी है। मैंने इसे ग्रीन चटनी के साथ सर्व किया है।
अब हम बनाएंगे oats Omlette. इसे बनाने के लिए पहले आप oats को ड्राई रोस्ट कर ले, फिर इसे ग्राइंड करके एक स्मूथ पाउडर बना ले। अब इसे एक बॉल में ऐड करें, फिर इसमें लो फैट मिल्क ऐड करके एक पतला घोल बना ले और 10 मिनट के लिए इसे रेस्ट करने दे। अब एक बॉल में मैंने दो एग्स ब्रेक करके डाले हैं। थोड़ा salt and black pepper powder add करके हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमारा oats का बैटर फुलकर तैयार है। अब इसमें मैंने थोड़ी हरी प्याज, टमाटर, कैप्सिकम, थोड़ा हरा धनिया और एग का मिक्सचर ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लिया है। आपका oats Omlette का बैटर अब रेडी है। हमारा oats Omlette अब बनकर रेडी है। अब हम इसे सर्व करेंगे। ये बहुत टेस्टी है एंड साथ ही साथ बहुत हेल्दी भी।
अब हम बनाएंगे पालक के पराठे। इसे बनाने के लिए पहले आपको पालक को अच्छे से वॉश कर लेना है, फिर इसे गर्म पानी में दो मिनट के लिए डिप करके रखना है। अब हम इसे एक जार में ऐड करेंगे। साथ ही साथ तीन चार लहसुन की कलियां, थोड़ा अदरक, हरी मिर्च, हरा धनिया। अब इन सबको ग्राइंड करके एक अच्छा पेस्ट बना लेंगे।
अब इस पेस्ट
इसमें मैं एक कप गेहूं का आटा, एक कप oats का पाउडर ऐड कर रही हूँ। साथ ही साथ थोड़ा जीरा, थोड़ी अजवाइन और नमक। लास्टली दो चम्मच दही ऐड करके आप इसे अच्छे से गूंथ ले एंड थोड़ा सा ऑयल लगाकर आप इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने दें। आफ्टर 10 मिनट इसके छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर आप इसे बेल ले और सेक ले। मैं थोड़ा घी भी ऐड कर रही हूँ क्योंकि पराठे विदाउट घी और ऑयल अच्छे नहीं लगते। सो यस सो यस रेडी है हमारा गर्मा गर्म palak Paratha. इसे आप बच्चों को भी दे सकते हैं, ये बहुत ही यम होता है। ये आपको फुल रखेगा आपके नेक्स्ट मील तक। अब हम बनाएंगे इंस्टेंट oats. इसे बनाने के लिए हम गैस पर एक तवा रखेंगे। फिर मैं इसमें थोड़ा सा घी ऐड कर रही हूँ। अब इसमें हम काजू, बादाम, किशमिश डालकर अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। फिर मैं इसमें एक कप oats ऐड कर रही हूँ। इसे भी इन सब के साथ अच्छे से रोस्ट कर ले। फिर लो फैट मिल्क ऐड करके इसे कवर करके पाँच मिनट लो फ्लेम पर पकने दे। मिल्क आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। रेडी है हमारा इंस्टेंट oats. अब इसमें मैं कुछ strawberries, banana and black grapes डाल रही हूँ और ऊपर से थोड़ा हनी ऐड कर ले फॉर स्वीटनेस। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही tasty and nutritious breakfast option है। लास्टली हम बनाएंगे ग्रीन मूंग दाल dosa. ये मेरा one of the favourite breakfast है। इसे बनाना भी इजी है, बस आपको ग्रीन मूंग दाल को एक रात पहले भिगोकर रखना है। अब हम इसे एक जार में डालेंगे। फिर इसमें एक इंच अदरक का टुकड़ा, थोड़ी हरी मिर्च, थोड़ा गार्लिक, थोड़े करी लीव्स एंड थोड़ा हरा धनिया ऐड करेंगे।
एंड थोड़ा
थोड़ा सॉल्ट एंड थोड़ा जीरा डालकर एक स्मूथ पेस्ट बना ले। सो अब हम गैस पे एक तवा रखेंगे और इस बैटर को उस पर अच्छे से स्प्रेड करके दोनों साइड से अच्छे से कुक कर लेंगे।
सो, हमारा dosa बनकर रेडी है। आप इसे अपनी मनपसंद चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं।
I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए और अगर पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करके मेरे चैनल को सपोर्ट करें। Thank you.